हलो फ्रेंट्स मौनकुल देप सिंग दोस्तो आज के समय महिलाओं के दौरा सेक्ष्वल ओफेंसेज की रिपोर्ट्स काफी अधिक दर्ज करवा जाती है जिन में से कुछ लोगों के अगेंस्ट में ये प्रूव भी होता है कि उन लोगों ने ये अपराद किया है अगर बाद में प्रूव हो जाए कि यहां पर महिला ने गलत तरीके से रिपोर्ट दर्ज करवाई थी तो उसके अगेंस्ट में कोर्ट का रिवाही करेगी और यहां पर कोर्ट के दौरा उसे पनिस्मेंट दिया जाएगा क्योंकि दोस्तो इस केस में यही हुआ था इस केस में एक लड़की ने अपने कलीक जो कि साथ में काम करने वाला परसन था तो उसके अगेंस्ट में सेक्सवल ओफिंस की एक ais रिपोर्ट दर्ज करवाई और वो report उसने अपने department में करवाई तो वहाँ पर department ने internal inquiry की और department ने internal inquiry करने के बाद में कहा कि उस person ने ऐसा कुछ भी नहीं किया है फिर भी उस person का department ने transfer करके किसी other department में भेज दिया ताकि उन दोनों के बीच में जो भी मदबेत थे तो वो आगे नहीं बड़े लेगिन उसके बाद में भी लड़की ने उस departmental inquiry के against में हाई कोट में petition file की और वहाँ पर उसने कहा कि department के दोरा जो inquiry की गई है वो बिल्कुल गलत है और उस person ने sexual assault करने के उसके साथ कोशिस की थी जिसके बाद ने हाई कोट ने भी उस case में inquiry की और हाई कोट ने ये कहा कि लड़की ने जो complaint दर्ज करवाई थी अपने department में तो उसमें उसने ये कहा था कि जिस समय उसके साथ में sexual assault हुआ था तो उस समय उसके साथ में और भी persons मौजूद थे लेकिन उन persons का वहाँ पर नाम नहीं बताया उस लड़की ने इसके अलावा लड़की का कमपनी में काम करते हुए रिकोर्ड भी अच्छा नहीं रहा है तो इन आधारों पर हाई कोट ने ये कहा कि लड़की ने जो complaint दर्ज करवाई है sexual assault की तो वो प्रूम नहीं हो पाई है लड़के के अगेंस्ट में तो यहाँ पर लड़की ने गलत सिकाय जर्ज कराई थी sexual assault की यहाँ पर तो इसके अगेंस्ट में हाई कोट ने एक्सन लेते हुए उस लड़की के उपर 50,000 रुपे का जुर्माना लगाया इस केस में तो दोस्तों यहाँ पर इस बात का जरूर ध्यान रखें कि अगर आपके पास में अगर प्रूफ है तो ही आप किसी भी परसन के अगेंस्ट में sexual assault का केस जर्ज करवाएं और अगर आप जूठे आधारों पे ही बिना किसी सबूत के किसी भी परसन के अगेंस्ट में अगर sexual assault का केस जर्ज करवाएंगे तो यहाँ पर अगर आप प्रूम नहीं कर पाते हैं तो ऐसे में कोर्ट आपके अगेंस्ट में कारेवाही करेगी क्योंकि दोस्तों आज के समय sexual assault के के केसे काफी अधिक बढ़ गए हैं इसमें से कुछ केसे सही हैं लेकिन कुछ केसे ऐसे भी हैं जो कि किसी अधर परसन को परेशान करने के लिए केवल दर्ज करवाय जाते हैं तो इसलिए कोर्ट आज के समय इनके अगेंस्ट में सकती से कारेवाही करती है और कोई भी महिला अगर किसी भी person के against में अगर जूठी शिकायदर्ज करवाती है तो यहाँ पर court action ले सकती है और court उस महिला की उपर fine bill लगा सकती है तो दोस्तो इस परकार से आप इन चीजों का ध्यान लखें कि किसी भी person के against में sexual assault की या फिर किसी भी चीज के लिए गलत सिकायदर्ज नहीं करवाएं दोस्तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा इसी परकार के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें क्योंकि ऐसे informative वीडियो मा आपके लिए देली लाता हो